नमस्कार मेरे प्यारे कृषि योद्धाओं, मैं शिवम आप सभी का agriculture GK के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आज की इस लाइव क्लास के माध्यम से हम आप सभी लोगों से जनरल एग्रीकल्चर के मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है उनके बारे में बात करेंगे। ये जो आज की क्लास है fci एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। इस एग्जाम, इस वीडियो में आपको statistics of Indian agriculture, entomology और प्लांट पैथोलॉजी, इसके अलावा इंडियन इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो जल्दी से देर न करते हुए जितने भी लोग लाइव जुड़ गए हैं प्लीज़ आप सभी लोग अपने फ्रेंड्स को, जितने भी लोग fci की तैयारी कर रहे हैं उनको जल्दी से जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि अगर अभी तक आपने हमारे ऐप agriculture & GK को डाउनलोड नहीं किया तो आप अभी इसे डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर इंडिया में होने वाले सभी कृषि एग्जाम के कोर्स, टेस्ट सीरीज और आईसीआर ई नोट्स मिल जाएगा। ऐप को जो डाउनलोड करने की लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों अगर आप KRIBHCO फील्ड रिप्रेजेंटेटिव एग्जाम के लिए अप्लाई किया है तो आप हमारे इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। इस कोर्स में आपको जीएस और एग्रीकल्चर की स्पेशल बुक दी जाएगी, प्रीवियस ईयर पेपर दिए जाएंगे, मॉक टेस्ट दिया जाएगा, एग्जाम के लिए क्वालिटी कंटेंट दिया जाएगा। मतलब इससे बाहर आपको कहीं से भी कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। इसके अलावा अगर आप इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई करते हैं तो आपको इंटरव्यू गाइडेंस भी प्रोवाइड किया जाएगा इसी पैकेज में। इस कोर्स की जो फीस है वो है आठ सौ रुपये। इसको एनरोल करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर फिर भी किसी प्रकार की क्वेरी होती है तो आप वहां दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर, कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है, which Indian state producer that the largest quantity of pulse? कौन सा भारतीय राज्य दालों की सबसे अधिक मात्रा का उत्पादन करता है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। जितेंद्र, अमित लहरी, गुड इवनिंग। निशान, देखिए आप सिस्टर की मैरिज में गए, ठीक है, आप जाइए, बेफिक्र होके जाइए, लेकिन जब आप वापस आइए तो जितनी भी वीडियो हुई है उनको देखिए। जल्दी से इस क्वेश्चन को आंसर बताइए आप सभी लोग कि सबसे ज़्यादा जो पल्स का प्रोडक्शन होता है वो किस स्टेट में होता है। देखिए सभी लोग, जितने भी लोग लाइव जुड़ गए हैं, प्लीज़ आप सभी लोग इस वीडियो को जो fci की तैयारी कर रहे हैं उन तक शेयर कर दीजिए।
दोस्तों अगर तब तक हम आपसे बात करें कि जो फर्स्ट पोजीशन है वहां पे आप देख सकते हैं कि जो राइस है, राइस की सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है, यहाँ पर आपसे केवल हम जो फर्स्ट पोजीशन है जिस स्टेट की, जिस भी क्रॉप में, उसके बारे में केवल बात करेंगे। तो सबसे ज़्यादा जो राइस का प्रोडक्शन होता है वो वेस्ट बंगाल में होता है। और जो वीट, गेहूं का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन आपको देखने को मिलता है उत्तर प्रदेश में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आपका ज्वार, ज्वार का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन महाराष्ट्र में। और जो आपका मेज है, मेज का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कर्नाटका में देखने को मिलता है। और जो बाजरा है, बाजरे का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ पे, राजस्थान में। और जो स्मॉल मिलेट्स होते हैं उनका सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है वो होता है उत्तराखंड में। इसके अलावा जो बार्ले होता है उसका प्रोडक्शन कहाँ है सबसे ज़्यादा, राजस्थान में। तूर दाल जिसे हम सभी लोग अरहर दाल के नाम से जानते हैं, उसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में होता है। चने का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में होता है। और उर्द का सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है वो होता है मध्य प्रदेश में। इसके अलावा जो मूंग है, मूंग का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन राजस्थान में। और जो अदर पल्सेस होती हैं, इसके अलावा जितने भी यहाँ पे नाम दिए, इसके अलावा जितने भी पल्सेस होते हैं उनका जो प्रोडक्शन होता है सबसे ज़्यादा वो मध्य प्रदेश में होता है। इसके अलावा जो टोटल प्रोडक्शन ऑफ पल्स जो होता है सबसे ज़्यादा महारा मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम बात करें रैपसीड और मस्टर्ड की, तो उसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन राजस्थान में, सोयाबीन का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन महाराष्ट्र में, कैस्टर सीड इसका जो प्रोडक्शन आपको देखने को मिलेगा गुजरात में। और जो शीशम होता है इसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन वेस्ट बंगाल में होता है। इसके बाद अगर सनफ्लावर सूर्यमुखी का जो प्रोडक्शन होता है वो कर्नाटका में होता है। जो टोटल ऑयल सीड के प्रोडक्शन में राजस्थान फर्स्ट पोजीशन पर है। आप सभी लोग को याद रखना है कि जो टोटल ऑयल सीड का जो प्रोडक्शन होता है वो ऑयल वो राजस्थान में सबसे ज़्यादा होता है। इसके अलावा जो शुगर केन होता है उसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो होता है उत्तर प्रदेश में होता है। और जो कॉटन होता है उसका जो प्रोडक्शन होता है वो गुजरात में होता है। इसके अलावा जूट का प्रोडक्शन वेस्ट बंगाल में, चाय का प्रोडक्शन असम में, और कॉफ़ी का जो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है वो कर्नाटका में होता है। तंबाकू का सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है वो वेस्ट बंगाल में, और जो फूड ग्रेन का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन उत्तर प्रदेश में होता है। तो जल्दी से आप सभी लोग इसको याद कर लीजिए कि जो पल्स का जो प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है वो कहाँ पे होता है, मध्य प्रदेश में होता है। देखिए आपको इन जितने भी यहाँ पे प्रोडक्शन दिए हुए इनको तो आपको रटना ही पड़ेगा, ये ऐसी कोई ट्रिक नहीं है कि इनको आपको हम रटाएं। इसको आपको एक बार पाँच छः बार इसको इसकी मतलब एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, दिन में आप इसको तीन से चार बार और लगातार पाँच दिन देखिए आप, आपको ये ऑटोमेटिक सभी याद हो जाएंगे कि सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन है किस क्रॉप का किस स्टेट में है।
एक बार आप इनको पाँच छह बार, पाँच छह दिन लगातार देखिए, आपको आसानी से ये सभी याद हो जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश। जो टोटल पल्स प्रोडक्शन या अदर पल्स जो प्रोडक्शन होता है सबसे ज्यादा पल्सों का, उसका सबसे ज्यादा प्रोडक्शन मध्य प्रदेश में देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में वीट हो गया, इसके अलावा टोटल फूड ग्रेन हो गया, इनका प्रोडक्शन उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है प्लांट पैथोलॉजी से, जो है strip rust if wheat occur commonly in, यदि गेहूं में धारी रतुआ समानता पाया जाता है। जल्दी से आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। देखिए टेबल क्लियर नहीं हो रही तो आप अपने जो वीडियो की क्वालिटी है उसको बढ़ाइए, टेबल क्लियर हो जाएगी। प्रियदर्शनी, आपको डेली पाँच दिन लगातार इनको पांच बार दिन में देखना है, ऑटोमेटिक आप सभी को ये सभी जो स्टेट है प्रोडक्शन वाले याद हो जाएंगे। इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर कमेंट करिए। देखिए जितने भी लोग लाइव जुड़ गए हैं, प्लीज आप सभी लोग इस वीडियो को जो fci एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन तक शेयर कर दीजिए, क्योंकि जो ये आज की क्लास है ये fci एस्पायरेंट जितने भी हैं उनको ध्यान में रखकर बनाई गई है। इस क्लास में प्लांट पैथोलॉजी, एंटोमोलॉजी, इकोनॉमिक्स और statistics of Indian agriculture cereal and pulses को ध्यान में रखकर बनाई गई है। तो जल्दी से बताइए आप सभी लोग, strip rust if wheat occur commonly in. देखिए जो स्ट्रीप रस्ट होता है इसे हम सभी लोग येलो रस्ट के नाम से भी जानते हैं। और अगर हम बात करें आप सभी लोगों से major disease of wheat crop, तो यहां पर आप देख सकते हैं जो मेज जो, अ, वीट क्रॉप होती है उसमें आपको मेनली रस्ट जो होता है ये तीन प्रकार का होता है। पहला क्या, व्हाइट ब्लैक रस्ट, दूसरा ब्राउन और तीसरा जो है येलो रस्ट। जो आपका ब्लैक रस्ट होता है ये, इसे हम सभी लोग एस्टम रस्ट के नाम से भी जानते हैं। याद रखना कि जो ब्लैक रस्ट होता है इसे हम सभी लोग एस्टम रस्ट के नाम से भी जानते हैं। इसका जो ये लेट सीजन में होता है, स्ट्रीप रस्ट आपको लेट सीजन में देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, इसे हम सभी लोग किलर, अ, किलर के नाम से भी जानते हैं, किलर डिजीज ऑफ वीट, क्योंकि इसमें क्या होता है जो पूरा पूरा जो प्लांट होता है वो किल हो जाता है इस डिजीज के द्वारा। नेक्स्ट है आपका लीफ रस्ट, जो आपकी अर्ली स्टेज में देखने को मिलती है, जिसे हम सभी लोग ब्राउन रस्ट के नाम से भी जानते हैं। ये आपका पक्सीनिया रिकॉन्डिटा ट्रिटिसी नामक जो फंगस होता है उसके कारण होता है।
और नेक्स्ट है आपका स्ट्रीप रस्ट, जिसे हम सभी लोग येलो रस्ट के नाम से भी जानते हैं। ये आपकी जो है अर्ली स्टेज में देखने को मिलती है, ये दोनों जो है अर्ली स्टेज में देखने को मिलती हैं। और जो येलो रस्ट होता है वो आपका पक्सीनिया एस्टिफार्मिस नामक फंगस से होता है। जो तीनों प्रकार के रस्ट हैं जल्दी से आप सभी लोग इनको याद कर लीजिए, क्योंकि जो ये रस्ट आपको कंफ्यूजन करते हैं, जो इनके कॉजल ऑर्गेनिज्म है आपको ध्यान रखना है। और जो आपका येलो रस्ट होता है ये आपका नॉर्थ इंडिया में देखने को ज़्यादातर मिलता है। नेक्स्ट है आपका लूज एस्मट। लूज स्मट जो होता है वो अस्टिलागो नुडाटिडसाई नामक फंगस से होता है। और जो करनाल बंट डिजीज है वो टिलेटिया या निवोसिवा, निवोसिका इंडिका नामक फंगस से देखने को मिलता है। और जो लेट ब्लाइट होता है इसे हम सभी लोग स्पॉट ब्लॉच के नाम से भी जानते हैं। इसका जो काजल ऑर्गेनिज्म है बायपोलैरिस सोरोकिनिआना, ये इसका काजल ऑर्गेनिज्म है। और लास्ट है आपका powdery mildew disease of wheat, जो आपकी इरेसेफे ग्रामिनिस वैरायटी टिटसी नामक फंगस से होती है। देखिए ब्लैक रस्ट को एस्टम रस्ट भी कहते हैं और येलो रस्ट को स्ट्रिप रस्ट के नाम से भी जानते हैं। राइट है आंसर आपका। ब्राउन को लीफ रस्ट कहते हैं। प्रियदर्शनी आप सही बता रही हैं, यहाँ पे दिया भी हुआ है। जो एस्टेम रस्ट होता है उसे हम सभी लोग ब्लैक रस्ट कहते हैं, ये आपको लेट सीजन में देखने को मिलता है। और जो लीफ रस्ट होता है इसे हम सभी लोग ब्राउन रस्ट के नाम से भी जानते हैं, ये अर्ली स्टेज में देखने को मिलता है। और जो आपका स्ट्रीप रस्ट होता है इसे हम सभी लोग येलो रस्ट के नाम से भी जानते हैं, जो आपका पक्सीनिया एस्ट्रीफार्मिस नामक फंगस से होता है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option B, wheat growing area north India. जो आपका नॉर्थ इंडिया होता है वहां पर येलो रस्ट या स्ट्रीप रस्ट ज्यादा काज करता है वीट क्रॉप को। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Which of the following is not a principal character of phylum Arthropoda? निम्नलिखित में से कौन सा संघ आर्थ्रोपोडा का एक प्रमुख लक्षण नहीं है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। यहां पर आपको दिया गया है, पहला जो हमारा ऑप्शन है सेगमेंटेड बॉडी, नेक्स्ट ऑप्शन है पेयर्ड सेगमेंटेड अपेंडेज, नेक्स्ट है आपका बायलेटरल सिमेट्री और ऑप्शन डी है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। जल्दी से आप सभी लोग कमेंट करिए कि जो आर्थ्रोपोडा संघ है उसका इसमें से कौन सा कैरेक्टर नहीं है।
Option D close circulatory system. Yes, right answer आपका। तब तक अगर हम बात करें आप सभी लोगों से जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आर्थ्रोपोडा, जो आर्थ्रोपोडा संघ है उसके जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं। पहला है हमारा largest phylum in animal kingdom, जो हमारा आर्थ्रोपोडा संघ है वो सबसे बड़ा लार्जेस्ट फाइलम है। नेक्स्ट है इसमें include insect, spider, millipedes, centipedes, crab और क्रिल आते हैं, राइट है ये भी। और अगला है bilateral symmetrical coelomate and protomate होता है, ये भी है इसका प्रिंसिपल कैरेक्टर। नेक्स्ट है exoskeleton, major component polysaccharide and chitin होता है, ये भी इसका एक प्रिंसिपल है। और अगला है जॉइंटेड अपेंडेजेस, ये भी इसका प्रिंसिपल है। और well developed sense organ arthropoda के जो इंसेक्ट होते हैं उसमें पाए जाते हैं। और इसमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, जो यहां पर आपको ऑप्शन में दिया है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम, मतलब इसका ये आंसर नहीं होगा, क्योंकि जो आर्थ्रोपोडा संघ के इंसेक्ट होते हैं उसमें ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। और अगला है आपका character group of important as pollinator of flower, carrier of disease as and as food. Next है सबसे बड़ा फाइलम होता है जिसमें वन प्लस मिलियन स्पीसीज पाई जाती हैं। Nishant, option D right answer आप सभी का, क्योंकि जो इंसेक्ट होते हैं उसमें क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। और हम अगर बात करें इंसेक्ट की, तो इंसेक्ट का जो बॉडी होती है वो तीन पार्ट में डिवाइड होती है। हेड नंबर एक हो गया हेड, नंबर दो हो गया थोरेक्स, और तीसरा जो पार्ट होता है उसे हम सभी लोग एब्डोमेन कहते हैं। जो हेड होता है उसमें एंटनी हो गया, कंपाउंड आई हो गया, सिंपल आई हो गई, ये सभी पाए जाते हैं। इसके अलावा माउथ पार्ट भी पाए जाते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें थोरेक्स की, तो थोरेक्स में थ्री पेयर ऑफ लेग पाए जाते हैं। जो थोरेक्स भी तीन पार्ट में डिवाइड होता है, प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स। यहाँ पर देख सकते हैं जो इतना पार्ट होता है इंसेक्ट का, इसे हम सभी लोग थोरेक्स कहते हैं। ये भी तीन पार्ट में डिवाइड होता है, नंबर एक प्रोथोरेक्स, मीजो और मेटा।
और जो तीनों थोरेक्स के पार्ट से एक एक पेयर लेग निकलते हैं। और इसके अलावा जो ये एंटनी हो, ये पंख होते हैं, विंग्स होते हैं, वो भी इसके थोरेक्स से ही निकलते हैं। लास्ट जो इसका पार्ट आता है एब्डोमेन। एब्डोमेन जो होता है 11 सेगमेंट में डिवाइड होता है, जिसके अंतर्गत रेस्पिरेटरी और जो आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पाए जाते हैं वो सभी पाए जाते हैं इसके एब्डोमेन वाले पार्ट में। और ये 11 पार्ट में डिवाइड रहता है। तो इसको आप सभी लोग याद रख लीजिएगा कि जो इंसेक्ट का एब्डोमेन होता है वो 11 पार्ट में डिवाइड रहता है, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा गया है। Compound eye antennae mouth part right है, जो इसका हेड होता है उसमें compound eye antennae mouth part ये सभी पाए जाते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option D, closed circulatory system. बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट है हमारा इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन, जिसमें आप सभी लोगों से पूछा गया है minimum support price is determined by government of India on the recommendation of. न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण भारत सरकार द्वारा किसकी संस्तुति पर किया जाता है? जल्दी से जितने भी लोग लाइव जुड़े हैं प्लीज इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए, क्योंकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और ये मैं पाँच छह बार आप सभी लोगों को बता भी चुका हूं इस क्वेश्चन के बारे में। आज रिवीजन क्लास है इसलिए आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। प्रियदर्शनी ऑप्शन ए राइट है आंसर आप सभी का, commission for agriculture and cost and prices. देखिए अगर हम आप सभी लोग को बताएं एमएसपी के बारे में, तो जो एमएसपी होता है इसे जो है डिटरमाइंड करता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मतलब सेंट्रल जो गवर्नमेंट होती है वो इसे डिटरमाइंड करता है और इसमें जो रिकमेंडेशन करता है वो commission for agriculture cost and prices के द्वारा की जाती है रिकमेंडेशन। और जो commission for agriculture cost and जो प्राइसेस है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1965 में। शुरुआत में इसका जब इसकी स्थापना हुई थी उस समय इसका नाम क्या था? Agriculture price commission, agriculture price commission. और इसके 20 वर्ष के बाद इसका नाम हो जाता है commission for agriculture cost and prices, मतलब 1985 में इसका नाम commission for agriculture cost and prices हो जाता है। प्रेजेंट टाइम में इसके अंतर्गत मिनिमम जो सपोर्ट प्राइस होता है इसके अंतर्गत 23 क्रॉप आती हैं, जिनमें से 7 जो क्रॉप होती है वो होती है सीरियल की, और जो सेवन क्रॉप होती है वो ऑयल सीड की होती हैं। पांच जो क्रॉप होती हैं वो होती हैं पल्सेस की, और चार क्रॉप कमर्शियल क्रॉप इसमें इंक्लूड की गई हुई हैं। देखिए आपके fci में एक स्टैटिक्स ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर है, तो आप सभी लोग याद रख लीजिएगा कि जो एमएसपी होता है उसमें सात जो है क्रॉप सीरियल की आती हैं और जो पांच क्रॉप होती हैं वो पल्सेस की आती हैं। तो इससे आप सभी लोग रट लीजिएगा कि सात सीरियल की क्रॉप होती हैं और पांच पल्सेस की क्रॉप होती हैं। और इनका अभी हम आप सभी लोगों को आगे स्लाइड में इनका जो एमएसपी है जो गवर्नमेंट के द्वारा इस वर्ष के लिए डिसाइड किया गया है वो बताएंगे, तो इसे आप सभी लोग याद करके जाइएगा। अच्छा, जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि एफआरपी, एफआरपी का फुल नेम कमेंट करिए और ये किस क्रॉप में दिया जाता है और प्रेजेंट टाइम में गवर्नमेंट के द्वारा जो एफआरपी डिसाइड किया गया है वो कितना है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। जितने भी लोग लाइव जुड़े हैं जल्दी से बताइए कि एफआरपी किस क्रॉप में दिया जाता है और प्रेजेंट टाइम में कितना एफआरपी है। Kumar Sanjeev 23 crop, 7 cereal, 7 oil seed और 5 कॉमर्स। देखिए इसमें जो पल्सेस की 5 क्रॉप है, 4 कॉमर्शियल क्रॉप हैं, इसको आप सही कर लीजिए। 5 क्रॉप पल्सेस की आती हैं और जो 4 क्रॉप कॉमर्शियल की आती हैं। Sugar cane Praveen right answer. जल्दी से एफआरपी का फुल नेम कमेंट करिए और प्रेजेंट टाइम में कितना एफआरपी दिया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए जो एफआरपी होता है, एफआरपी प्रेजेंट टाइम में कितना एफआरपी दिया जा रहा है। देखिए तब तक हम बताते हैं आप सभी लोगों को नीति आयोग के बारे में। जो नीति आयोग था इसकी जो स्थापना हुई थी 1 जनवरी सन 2015 को हुई थी और नीति आयोग का जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में स्थित है। और जो प्लानिंग कमीशन है उसी का नाम चेंज करके नीति आयोग रखा गया है। मतलब जो प्लानिंग कमीशन पहले प्लानिंग कमीशन के नाम से जाना जाता था, अब लेकिन नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। फेयर एंड रिकमेंडेटिव प्राइस, देखिए एफआरपी का जो फुल नेम होता है फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस होता है। प्रेजेंट टाइम में 305 रुपए पर क्विंटल के हिसाब से गवर्नमेंट एफआरपी शुगर केन की क्रॉप पर किसानों को देती है। नेक्स्ट जल्दी से आप सभी लोग देखिए जो नाबार्ड है इसकी जो स्थापना हुई थी 12 जुलाई 1982 को हुई थी।
1982। और किस कमेटी की सिफारिश पर हुई थी, जल्दी से आप सभी लोग कमेंट करिए कि जो नाबार्ड की स्थापना हुई थी किस कमेटी की स्थाप मतलब सिफारिश पर हुई थी। और जो नाबार्ड है इसका हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है नफेड, नेशनल, इसका जो फुल नेम होता है national agriculture cooperative marketing federation होता है। इसकी स्थापना 2 अक्टूबर 1958 को हुई थी और 2 अक्टूबर 1958 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में स्थित है। और अगर हम बात करें नाबार्ड की तो इसका जो फुल नेम होता है national bank for agriculture rural and development होता है। National bank for agriculture and rural development होता है। और जो नीति आयोग होता है national institution for transforming India, इसका फुल नेम होता है। शिवारमन राइट है, जितेंद्र कुमार आप सभी का आंसर राइट है। जो शिवारमन कमेटी थी उसके रिकमेंडेशन पर नाबार्ड की स्थापना हुई थी और जो नफेड है उसकी स्थापना 2 अक्टूबर 1958 को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में स्थित है। और यहाँ पर आप देखिए कि एमएसपी, जो मैंने आपसे बोला था कि जो एमएसपी है प्रेजेंट टाइम में किस क्रॉप को कितना दिया जा रहा है, तो उसके बारे में अब हम आपको बताएंगे। जो पैडी है दोस्तों, कॉमन पैडी, उस, उसका जो एमएसपी 2023-24 के लिए वो कितना है 2040, और जो पैडी ग्रेड ए है उसके लिए 2060 रुपये है पर क्विंटल यहाँ पे दिया हुआ है आपको। देखिए जिस रेट पे गवर्नमेंट किसानों से उनका जो उत्पाद होता है उसे लेती है उसे हम सभी लोग कहते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस। और जो बाजरा होता है उसका जो एमएसपी है 2350 है। ज्वार का जो हाइब्रिड ज्वार होता है उसका जो एमएसपी है उनतीस सौ सत्तर रुपये है। मेज का उन्नीस सौ बासठ रुपये है। तुर जिसे हमसे लोग अरहर कहते हैं उसका एमएसपी जो है छियासठ सौ रुपये पर क्विंटल के हिसाब से है। और जो मूंग है इसका एमएसपी सतहत्तर सौ पचपन है। उर्द का एमएसपी छियासठ सौ है। और जो सोयाबीन येलो कलर का होता है उसका जो एमएसपी होता है वो तैंतालीस सौ पर क्विंटल के हिसाब से गवर्नमेंट पे करती है किसानों को। और MSP for rabi crop, rabi crop में आप देख सकते हैं जो वीट होता है, वीट का जो एमएसपी है वो है इक्कीस सौ पच्चीस रुपये और जो बार्ले है वो है सत्रह सौ पैंतीस रुपये। जो ग्राम है इसका जो एमएसपी है वो तिरपन सौ पैंतीस रुपये और लेंटिल जिसे हम सब लोग मसूर कहते हैं उसका एमएसपी है छः हज़ार रुपये और रैपसीड एंड मस्टर्ड का जो एमएसपी है चौवन सौ पचास रुपये है। और जो सैफ्रॉ सैफ्लावर होता है इसका एमएसपी छप्पन सौ पचास रुपये होता है।
तो जितने भी लोग वीडियो में fci के एस्पायरेंट हैं, प्लीज आप सभी लोग जो पल्स और सीरियल होता है इनका एमएसपी रट के जाइएगा, क्योंकि एमएसपी से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा हैं। और क्योंकि आपके जो कोर्स में एमएसपी में सीरियल और पल्सेस को ही पूछा जाएगा। Next question, who established for the first time the bacteria can cause plant disease? किसने पहली बार स्थापित किया कि बैक्टीरिया पौधों की बीमारी का कारण बन सकता है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि टीजे बुरिल ने बोला था, एंटोन डी बेरी ने बताया था, लीवेन हॉक ने या ब्रेफल्ड ब्रेफेल्ड ने बताया था कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो एक प्रकार का कारण पौधों के डिजीज का बन सकता है। जल्दी से इस क्वेश्चन को कमेंट करिए। देखिए तब तक हम आप सभी को बताते हैं जो टीजे बुरिल थे दोस्तों, पहले हम शुरू करते हैं एंटोन डी बेरी से। जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि एंटोन डी बेरी को हम सभी लोग क्या कहते हैं। जो एंटोन डी बेरी होते हैं इन्हें हम सभी लोग फादर ऑफ प्लांट पैथोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। फादर ऑफ प्लांट पैथोलॉजी के नाम से जानते हैं एंटोन डी बेरी को। नेक्स्ट है आपका, और एंटोन डी बेरी ने एक चीज और बताया था कि जो लेट ब्लाइट आप जो पोटैटो होता है उसका जो काजल ऑर्गेनिज्म है फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टांस के द्वारा काज करता है। एंटोन डी बेरी ने क्या बताया था कि जो फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टांस होता है, late blight of potato disease जो होती है वो फाइटोफ्थोरा नामक फंगस से होती है। नेक्स्ट है आपका ल्यूवेन हॉक। दोस्तों ल्यूवेन हॉक ने सबसे पहले माइक्रोस्कोप को डेवलप किया था। फर्स्ट माइक्रोस्कोप किसने डेवलप किया था? ल्यूवेन हॉक ने। और जो ऑप्शन डी है ब्रेफल्ड, जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि ड्रेफल्ड ब्रेफल्ड जो हैं इन्होंने क्या अपना योगदान प्लांट पैथोलॉजी में दिया था। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि ब्रेफल्ड ने अपना क्या योगदान दिया था। देखिए जो ब्रेफल्ड होते हैं इन्हें हम सभी लोग father of pure culture technique के नाम से जानते हैं और इन्होंने डेवलप किया था आर्टिफिशियल कल्चर ऑफ माइक्रोब्स का। इन्होंने क्या डेवलप किया था? आर्टिफिशियल कल्चर ऑफ माइक्रोब्स और इन्हें हम सभी लोग father of pure culture technique के नाम से भी जानते हैं, प्योर कल्चर टेक्निक। और जो आपके फर्स्ट हैं टी जे बुरिल, इन्होंने क्या बताया था कि जो बैक्टीरिया होता है वो आगे चल के कारण बन सकता है प्लांट डिजीज का। और सबसे पहली डिजीज थी इन्होंने जो मतलब सबसे पहले जिस डिजीज को इन्होंने बताया था वो बताया था फायर ब्लाइट ऑफ पियर। कौन सी डिजीज थी? Fire blight of pear. अच्छा, जल्दी से इसका काजल ऑर्गेनिज्म बताइए कि क्या होगा। फायर ब्लाइट ऑफ पियर जो है इसका काजल ऑर्गेनिज्म क्या होगा? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। जो फायर ब्लाइट है उसका कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होगा? देखिए जो फायर ब्लाइट ऑफ पियर होता है इससे ये जो है अरविनिया एमाइलोवोरा नामक बैक्टीरिया के द्वारा होता है। जो फायर ब्लाइट ऑफ पियर होता है वो अरविनिया एमाइलोवोरा नामक बैक्टीरिया के द्वारा होता है। इन्होंने बताया था, टीजे बुरिल ने बताया कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो फर्स्ट टाइम बताया था कि जो बैक्टीरिया है वो आगे चल के कारण बन सकते हैं पौधों की डिजीज का। Fire blight of pear right answer है Erwinia amylovora, right. Ruby Rai right है आंसर आपका। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए टीजे बुरिल। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, when there are large number of seller in market it is called. जब बाजार में बड़ी संख्या में विक्रेता होते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि जब बाजार में काफी संख्या में विक्रेता मौजूद होते हैं तो उसे हम सभी लोग क्या कहते हैं? ये एक एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। मोनोपोली, ओलिगोपोली, डियोपोली या परफेक्ट मार्केट कंपटीशन। जितने भी लोग जुड़े हैं प्लीज आप सभी लोग जितने भी fci के तैयारी कर रहे हैं उन तक ये वीडियो शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत ही मेहनत के बाद ये वीडियो लाई गई है। चार पाँच घंटे कम से कम इस वीडियो में मेहनत लगी है। तो इसे आप सभी लोग आज अपने स्टेटस पे लगाइए, अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। तब तक हम अगर बात करें आपसे मार्केट स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मार्केट स्ट्रक्चर होता है उसमें अगर हम बात करें परफेक्ट कंपटीशन की, तो परफेक्ट जो कंपटीशन होती है उसमें हंड्रेड फर्म्स होती हैं और इसमें फ्रीडम पाई जाती है, एंट्री या एग्जिट की फ्रीडम होती है, लोगों के आने और जाने की फ्रीडम होती है। इसमें जो होता है होमोजीनस गुड पाई जाती है। इसे आप सभी लोग याद कर लीजिए, जो होमोजीनस गुड होती है वो परफेक्ट कंपटीशन में देखने को मिलती है। मत और इसमें आपको जो इंफॉर्मेशन मिलती है वो परफेक्ट इंफॉर्मेशन मिलती है। इसमें अगर हम बात करें प्रॉफिट की तो नॉर्मल प्रॉफिट इसमें देखने को मिलता है परफेक्ट कंपटीशन में। नेक्स्ट है आपका मोनोपोली। मोनोपोली में एक जो होता है फर्म होती है, मतलब एक सेलर होता है। इसमें बैरियर्स टू एंट्री होती है, high price then competitive market होता है और इकोनॉमिक्स ऑफ सेल होता है। इसके प्रमुख फीचर्स हैं। अगर हम बात करें ओलिगोपोली की, तो जो ओलिगोपोली होते हैं उसमें फाइव फर्म्स आपको देखने को मिलती हैं। इसमें क्या होता है, a few large firm dominated market में होती हैं, इंडिपेंडेंस ऑफ फर्म पाया जाता है, सम बैरियर्स टू एंट्री के लिए पाई जाती हैं कुछ बैरियर्स। और नेक्स्ट है आपका मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। जो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन होता है उसमें several firm with brand royalty पाई जाती है। इसमें लो बैरियर्स टू एंट्री होता है, low barrier to entry, firm procedure different product पाया जाता है और less profit than monopoly market की तुलना में कम प्रॉफिट पाया जाता है। तो आप सभी लोग इसको याद कर लीजिए, जितने आपके इंपॉर्टेंट थे चारों मैंने बता दिए हैं। तो इसमें आपको परफेक्ट मार्केट, मोनोपोली, ओलिगोपोली और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन, ये सभी चार याद करके जाना है। जो मोनोपोली मार्केट होती है उसमें सिंगल सेलर, ओलिगोपोली में पाँच से कम होते हैं और जो डियोपोली होता है इसमें टू सेलर मार्केट में मौजूद होते हैं। और जो परफेक्ट कंपटीशन होती है इसमें होमोजीनियस गुड्स पाई जाती हैं और इनमें इसमें परफेक्ट इंफॉर्मेशन आपको कमोडिटी के बारे में मिलती है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा जल्दी से आप सभी लोग कमेंट करिए। D is right, perfect competition market right है आंसर आप सभी का। परफेक्ट जो मार्केट कंपटीशन होती है उसमें जो है large number of seller market में देखने को मिलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एंटमोलॉजी से पूछा गया है, capitate type of antennae are found in. Capitate प्रकार की एंटीना पाया जाता है। जल्दी से आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए, जो कैपिटेट टाइप की एंटनी होती है वो किसमें पाई जाती हैं। तब तक हम बताते हैं जो एंटनी होती है इसे हम सभी लोग दूसरे शब्दों में फिलर्स के नाम से भी जानते हैं। एंटनी को हम सभी लोग किस नाम से जानते हैं? फिलर्स के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? F double E L E R S, feelers के नाम से भी जानते हैं। एंटनी को हम सभी लोग फिलर्स के नाम से भी जानते हैं। और अगर हम बात करें आप सभी लोगों से मॉडिफिकेशन ऑफ एंटनी की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो एंटनी है उसका मॉडिफिकेशन कुछ इस प्रकार से है। अगर हम बात करें आप सभी लोगों से कि एरिस्टेट टाइप की एंटनी किस इंसेक्ट में देखने को मिलती है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा एरिस्टेट टाइप की जो एंटनी होती है वो हाउस फ्लाई में, और जो कैपिटेट टाइप की एंटनी होती है वो बटरफ्लाइज में, क्लैवेट टाइप की जो एंटनी होती है वो बीटल्स में देखने को मिलती है। इसके अलावा जो फिलीफॉर्म एंटनी होती हैं वो आपको कॉकरोच में, और जो जेनिकुलेट टाइप की एंटनी होती है वो बीज में देखने को मिलती हैं। इसके अलावा जो लामिलेट टाइप की एंटनी होती है वो स्क्रैप बीटल्स में देखने को मिलती हैं। मोनिलीफॉर्म जो एंटनी होती है वो टर्माइट में देखने को मिलती हैं। पेक्टिनेट टाइप की जो एंटनी होती है वो फायर फ्लाइज में, और प्लीम्योस टाइप की जो एंटनी होती हैं वो मॉस्क्यूटो में देखने को मिलती हैं। इसके अलावा बात सेरेट टाइप की एंटनी जो होती है क्लिक बीटल्स में देखने को मिलती है, और सेटेसियस टाइप की जो एंटनी होती है वो ड्रैगन फ्लाई में देखने को मिलती हैं। तो एंटनी का जो मॉडिफिकेशन है आप सभी लोग याद करके जाइएगा, क्योंकि एंटनी से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option A, Coleoptera and Lepidoptera. अच्छा, जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि कोलियोप्टेरा और लेपिडोप्टेरा में कौन-कौन से इंसेक्ट आते हैं। जो दोस्तों कोलियोप्टेरा ऑर्डर होता है इंसेक्ट का, इसमें बीटल और वीवल पाए जाते हैं। ये कोलियोप्टेरा में पाए जाते हैं बीटल्स और वीवल्स। अगर हम बात करें आप लोगों से लेपिडोप्टेरा में, तो लेपिडोप्टेरा में बटरफ्लाई हो गया। इसके अलावा जो मॉथ होता है बटरफ्लाई, और जो मॉथ होता है ये सभी लेपिडोप्टेरा इंसेक्ट जो ऑर्डर होता है उसमें देखने को मिलता है। Next question, the primary primary credit cooperative society has, primary credit cooperative society में है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि जो प्राइमरी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी है उसमें क्या पाया जाता है, टू टायर सिस्टम पाया जाता है या फोर टीयर सिस्टम पाया जाता है या थ्री टीयर सिस्टम पाया जाता है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। परवीन, दिनेश, प्रियदर्शनी, जितेंद्र, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करें। निशान, जल्दी से बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तब तक अगर हम बात करें आप लोगों से कि जो कोऑपरेटिव क्रेडिट एग्रीकल्चर क्रेडिट जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस प्रकार से है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया। पहला हमारा शॉर्ट टर्म क्रेडिट, जिसे हम सभी लोग थ्री टीयर सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। जो शॉर्ट टर्म क्रेडिट होता है इसे हम सभी लोग थ्री टीयर सिस्टम के नाम से जानते हैं, और जो लॉन्ग टर्म क्रेडिट होता है इसे हम सभी लोग टू टीयर सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। जो थ्री टीयर सिस्टम है इसमें आपका state and central cooperative banks आती हैं, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स हो गया। इसके अलावा प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी आपकी आती है। जो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि जो प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी होती है वो किस प्रकार के स्ट्रक्चर में आती है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option C, three tier structure. Next है आपका लॉन्ग टर्म क्रेडिट, जो आपका टू टीयर स्ट्रक्चर होता है, सिस्टम होता है, इसमें आपके state and central cooperative agriculture rural development banks पाए होती हैं। नेक्स्ट होता है आपका primary cooperative agriculture rural development bank, इसे आप सभी लोग याद करके जाइएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option C, three tier structure. Next question है what disease of potato is restricted to, आलू का वार्ट रोग तक सीमित है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि जो आलू का वार्ट जो डिजीज होती है, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए आप सभी लोग। तब तक हम आप सभी को बता रहे हैं कि जो वार्ट डिजीज होता है उसके कुछ सिम्टम्स के बारे में।
तो इसका जो वार्ट डिजीज होता है, इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है सिंचिट्रियम इंडोबायोटिकम, इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है। वार्ट डिजीज का कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है? सिंचिट्रियम इंडोबायोटिकम इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है। इसके जो सिम्टम्स होते हैं वो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। इसमें क्या होता है? White to brown tumorous like outgrowth development on stem, stolon and tuber. यहाँ पे आप देख सकते हैं किस प्रकार का जो स्टोलन का डेवलपमेंट हो रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट सिम्टम है आपका developed below ground but under wet condition, मतलब जो इनका डेवलपमेंट होता है ग्राउंड से नीचे होता है और वेट कंडीशन में ही आपको देखने को मिलता है। अब वेट कंडीशन में appear on stem and foliage, wet condition में आपको स्टेम और फोलिएज में भी देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट है आपका tumorous blank blacken with age and may may rot due to secondary organism. तो ये यहाँ पर इसके कुछ सिम्टम्स हैं। और अगर हम बात करें आप लोगों से कुछ और जो डिजीज होती है पोटैटो में उनका और उनका कॉजल ऑर्गेनिज्म, तो आपकी जो पहली डिजीज है वो क्या है? अर्ली ब्लाइट, जो अल्टरनेलिया सोलेनाई जो फंगस होता है उसके कारण होता है। जो लेट ब्लाइट होता है वो फाइटोप्थोरा इन्फेस्टांस नामक फंगस से होता है। ब्लैक जो एस्कर्ल डिजीज होती है वो राइजोक्टोनिया सोलेनाई नामक ऑर्गेनिज्म से होती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका लीफ रोल, जो आपका पोटैटो लीफ रोल जो वायरस होता है उसके कारण देखने को मिलता है। और जो आपका मोज़ेक होता है ये आपका वायरस के द्वारा देखने को मिलता है। ये कई प्रकार के वायरस होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है Darjeeling West Bengal, right answer है आप सभी का कि जो आलू का वार्ट डिजीज होता है वो दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल तक सीमित है। Next question, primitive type of mouth part found in insect is. कीटों में पाया जाने वाला आदिम प्रकार का मुखांग है। तो इनमें से जल्दी से बताइए कि आदिम प्रकार का कौन सा मुखांग है। दिनेश, जितेंद्र, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि इनमें से कौन सा आदिम प्रकार का मुखांग है। तब तक अगर हम आप सभी लोगों से बात करें टाइप्स ऑफ माउथ पार्ट के बारे में, तो यहां पर आप देख सकते हैं इंसेक्ट में सात प्रकार के माउथ पार्ट देखने को मिलते हैं। पहला है आपका बीटिंग और चीविंग टाइप माउथ पार्ट, जो आपको कॉकरोच हो गया, ग्रास हॉपर हो गया, इसमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आपका piercing and sucking type mouth part, जो आपको हेमिप्टेरस जो इंसेक्ट होते हैं उसमें देखने को मिलता है। इसमें आपका एग्जाम्पल प्लांट बग आता है। नेक्स्ट है आपका पियर्सिंग एंड सकिंग, जो आपको डिप्टेरा जो इंसेक्ट ऑर्डर होता है उसमें देखने को मिलता है। इसमें आपका मॉस्किटो टाइप होता है, इसे हम सभी लोग दूसरे शब्दों में मॉस्किटो टाइप के नाम से भी जानते हैं। इसमें आपका फीमेल मॉस्किटो आता है। नेक्स्ट है आपका chewing and lapping type mouth part, जिसमें आपका हॉनी बी आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप सभी लोग याद कर लीजिए। जो chewing and lapping type mouth part होते हैं वो हॉनी बी में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है आपका rasping and sucking type mouth part, जो आपको थ्रिप्स में देखने को मिलते हैं। और अगला है स्पॉन्जिंग टाइप हाउस फ्लाई में और सिपिहोंजिंग टाइप जो मॉथ एंड बटरफ्लाई होता है उसमें देखने को मिलते हैं ये सभी माउथ पार्ट। देखिए जितने भी मॉडिफिकेशन है, जैसे आपका माउथ हो गया, एंटनी हो गया, लेग हो गया, तो इन्हें आप सभी लोग याद करके जाइएगा, इनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है चीविंग एंड बिटिंग टाइप जो माउथ पार्ट होते हैं वो आदिम प्रकार का मुखांग होता है, मतलब प्रिमिटिव टाइप का मुखांग होता है चीविंग एंड बिटिंग टाइप जो माउथ पार्ट होते हैं। Next question, rent is the reward of, किराया का पुरस्कार है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। जो किराया होता है, तब तक अगर हम बात करें आप सभी लोगों से सब्जेक्ट मैटर ऑफ इकोनॉमिक्स की, सब्जेक्ट मैटर ऑफ इकोनॉमिक्स, तो बताइए सब्जेक्ट मैटर कौन-कौन से इकोनॉमिक्स में आते हैं। इसमें आपका पहला है आपका subject matter consumer production distribution, consumer production distribution, और नेक्स्ट है आपका एक्सचेंज और public finance, exchange and public finance.
ये सभी सब्जेक्ट मैटर ऑफ इकोनॉमिक्स हैं। सब्जेक्ट मैटर कितने हैं आपके? पांच है। नंबर एक कंज्यूमर, प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, और थर्ड है आपका एक्सचेंज, और आखिरी है आपका पब्लिक फाइनेंस। ये सभी क्या हैं? Subject matter of economics. और अगर हम बात करें आप लोगों से कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, प्रोडक्शन के कितने फैक्टर हैं, तो प्रोडक्शन के चार फैक्टर हैं। पहला है हमारा लैंड, नेक्स्ट है आपका लेबर, और तीसरा जो फैक्टर है वो है कैपिटल, और चौथा इंटरप्रेन्योर। जो लैंड का रिवार्ड होता है उसे हम सभी लोग कहते हैं रेंट, और जो लेबर होता है उसे क्या मिलती है? वेजेस या सैलरी मिलती है, उसका जो रिवार्ड है वो वेजेस या सैलरी है। और जो कैपिटल होता है इसका जो रिवार्ड होता है वो इंटरेस्ट होता है, और जो एंटरप्रेन्योर होता है उसका जो रिवार्ड होता है वो प्रॉफिट होता है। जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि जो माइक्रो इकोनॉमिक्स को हम दूसरे शब्दों में क्या कहते हैं? माइक्रो इकोनॉमिक्स, और दूसरा है आपका मैक्रो इकोनॉमिक्स। इन दोनों को हम सभी लोग दूसरे शब्दों में क्या कहते हैं? जल्दी से आप सभी लोग इनका दूसरा नाम बताइए। तब तक अगर हम बात करें आप लोगों से कि फादर ऑफ इकोनॉमिक्स किसे कहते हैं, तो एडम स्मिथ हैं, इन्हें हम सभी लोग फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं। इन्होंने धन से संबंधित अर्थशास्त्र की परिभाषा दी थी कि economics is the science of wealth. और जो आपका इकोनॉमिक्स है ये आपका ग्रीक भाषा के ओइकोनॉमिकास नामक शब्द से मिलकर बना है, जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड मैनेजमेंट। देखिए जो माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है इससे हम सभी लोग क्या कहते हैं दूसरे शब्दों में? प्राइस थ्योरी। प्राइस थ्योरी के नाम से भी जानते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स को। और जो आपका माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है इसे हम सभी लोग इनकम थ्योरी के नाम से जानते हैं। जल्दी से आप सभी लोग कमेंट करिए कि जो फादर ऑफ इकोनॉमिक्स हैं उनकी बुक का नाम क्या है। एडम स्मिथ की बुक का नाम जल्दी से आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छापिए। जो माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है उसे हम सभी लोग प्राइस थ्योरी, और जो माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है उसे हम सभी लोग इनकम थ्योरी के नाम से जानते हैं। सुनीता राइट आंसर आप सभी का। जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि जो एडम स्मिथ हैं उनकी बुक का नाम क्या है।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा होगा option B Land. Who establish the school of mycology and plant pathology at Madras University? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि इनमें से कौन से साइंटिस्ट हैं, प्लांट पैथोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने मद्रास में स्कूल ऑफ माइकोलॉजी की स्थापना की थी। जल्दी से आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। तब तक हम आप सभी को जो इनके चारों एग्जाम्पल दिए हुए हैं इनके बारे में कुछ फैक्ट बताते हैं। तो जो फादर, जो आपके नीचे से शुरू करते हैं, हमारा जो आखिरी ऑप्शन है ईजे बटलर। तो जो ईजे बटलर हैं, wealth of nation, right answer Dinesh Maurya, आपका आंसर राइट है। जो father of economics Adam Smith हैं, उनकी पुस्तक का नाम वेल्थ ऑफ नेशन है। तो जो ईजे बटलर होते हैं इन्हें हम सभी लोग father of plant pathology in India के नाम से जानते हैं। Father of plant pathology in India. जो ईजे बटलर है इन्हें हम सभी लोग father of plant pathology in India, इसके अलावा father of mycology in India के नाम से भी जानते हैं। ईजे बटलर को फादर ऑफ माइकोलॉजी के नाम से भी जानते हैं, mycology in India, father of plant pathology in India, father of mycology in India के नाम से हम सभी लोग किसे जानते हैं, ईजे बटलर को। नेक्स्ट है आपका H H Flor. H H Flor ने कौन सा कॉन्सेप्ट दिया था, जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि जो एच एच फ्लोर थे इन्होंने gene for gene concept of disease resistant दिया था। एच एच फ्लोर ने क्या दिया था, gene for gene concept, gene for gene concept for disease resistant. और जो आपके हैं जेसी लूथरा, इन्होंने क्या डेवलप किया था, इन्होंने सोलर ट्रीटमेंट जो था उसे डेवलप किया था। सोलर ट्रीटमेंट जो था उसे किसने डेवलप किया था, उसे किया था जेसी लूथरा ने।
solar energy treatment. और जो आपका फर्स्ट है के जे नरसिम्हन, इन्होंने मद्रास में माइकोलॉजी यूनिवर्सिटी एस्टाब्लिश की थी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए के जे नरसिम्हन। इन्होंने school of mycology and plant pathology at Madras university की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, late blight of potato can be controlled by. आलू की लेट ब्लाइट को नियंत्रित किया जा सकता है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि जो लेट ब्लाइट होता है उसे किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है। लेट ब्लाइट जो आपका आलू का होता है वो एक फंगस होता है, फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस नाम फंगस से ये होता है। और सबसे पहले इसे एंटोन डी बैरी ने बताया था कि जो आलू का लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता है वो फाइटोप्थोरा नामक फंगस से होता है। इस क्वेश्चन का जल्दी से आप सभी लोग आंसर कमेंट करिए। सुनीता, दिनेश, जल्दी से आप सभी लोग बताइए। अगर हम बात करें बी एच सी डस्ट की, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है बेंजीन हेक्साक्लोराइड। ये एक प्रकार का इंसेक्टिसाइड होता है। और जो बोर्डेक्स बोर्डो मिक्सचर है इसे सबसे पहले मिलर्डेट ने 1885 में फ्रांस में डेवलप किया था, बोर्डो यूनिवर्सिटी में इसे डेवलप किया था। इसमें आपका कॉपर सल्फेट, लाइम और वाटर आता है, plus lime plus water. Bordeaux mixture में कॉपर सल्फेट, लाइम और वाटर आता है। नेक्स्ट है आपका डीडीटी। इसका जो फुल फॉर्म होता है डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथेन। डीडीटी का जो फुल फॉर्म है डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरोएथेन, ये एक प्रकार का इंसेक्टिसाइड होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, बोर्डो मिक्सचर जो है इसे हम सभी लोग यूज करते हैं लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो को कंट्रोल करने के लिए। रूबी राय राइट आंसर है आपका, सुनीता राइट है, दिनेश राइट आंसर। ऑप्शन जो बी होगा बोर्डो मिक्सचर, इसका हम सभी लोग उपयोग करते हैं लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो को कंट्रोल करने के लिए। जल्दी से बताइए कि yellow vein mosaic of okra is transmitted by. भिंडी का पीली सिरा पिच्चीकारी किसके द्वारा संचारित होती है? येलो वेन मोज़ेक जो डिजीज होता है किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है? तब तक अगर हम आप सभी लोगों से बात करें ऑप्शन ए के बारे में, जो एफिड होता है, एफिड के द्वारा grassy shoot of sugar cane जो डिजीज होता है Grassy shoot of sugar cane. Next अगर हम बात करें एफिड के द्वारा bunchy top of banana, bunchy top of banana disease transmit होता है। और तीसरा आपका आता है potato leaf roll, leaf roll जो डिजीज होती है, देखिए जो आपका एफिड होता है उसके द्वारा grassy shoot of sugar cane, bunchy top of banana और तीसरा जो होता है पोटैटो लीफ रोल जो डिजीज होता है वो ट्रांसमिट होते हैं। तो इसको आप सभी लोग याद कर लीजिए, जो एफिड के द्वारा grassy shoot of sugar cane, bunchy top of banana, potato leaf roll जो डिजीज होते हैं ट्रांसमिट होते हैं। नेक्स्ट है आपका व्हाइट फ्लाई। व्हाइट फ्लाई के द्वारा येलो वेन मोज़ेक, भिंडी में जो होता है येलो वेन मोज़ेक इन भिंडी, yellow vein mosaic in भिंडी जो होता है वो आपका व्हाइट फ्लाई के द्वारा काज होता है। और अगला है आपका लीफ कर्ल ऑफ टोमेटो। अगर हम ऑप्शन सी के बारे में बात करें लीफ हॉपर, तो लीफ हॉपर के द्वारा जो डिजीज ट्रांसमिट होते हैं, जल्दी से आप सभी लोग कमेंट करिए कि लीफ हॉपर के द्वारा कौन सा डिजीज ट्रांसमिट होता है। जो फाइलोडी ऑफ सीसम, जो फाइलोडी ऑफ सीसम डिजीज होता है ये किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है? लीफ हॉपर के द्वारा ट्रांसमिट होता है। इसके अलावा जो आपका लिटिल लीफ ऑफ जो ब्रिंजल होता है वो भी आपका लीफ हॉपर के द्वारा ही ट्रांसमिट होता है। लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है? लीफ हॉपर के द्वारा होता है। नेक्स्ट है आपका ऑप्शन थ्रिप्स। थ्रिप्स जो डिजीज होती है वो आपकी bud necrosis of groundnut, bud necrosis of groundnut, जो थ्रिप्स के द्वारा bud necrosis of ground nut नामक डिजीज ट्रांसमिट होती है। इसके अलावा लीफ कर्ल ऑफ चिली, देखिए ये प्रमुख आपके डिजीज हैं और ये आपके ट्रांसमिट एजेंट हैं जो आप डिजीज को ट्रांसमिट करते हैं एक प्लांट से दूसरे प्लांट में। अगर हम बात करें, फिर से एक बार रिपीट कर रहे हैं, जो एफिड होता है, एफिड के द्वारा grassy shoot of sugar cane, bunchy top of banana, और इसके अलावा जो तीसरा है पोटैटो रीफ्लोल। पोटैटो रीफ्लोल जो होता है वो एफिड के द्वारा ट्रांसमिट होता है। नेक्स्ट है आपका वाइट फ्लाई। वाइट फ्लाई जो डिजीज होता है, वाइट फ्लाई जो एजेंट होता है, ये आपका येलो वेन मोज़ेक इन भिंडी। और नेक्स्ट है आपका लीफ कर्ल ऑफ टोमेटो को ट्रांसमिट करता है। और अगला जो ऑप्शन सी है लीफ हॉपर, लीफ हॉपर जो होता है फाइलोडी जो डिजीज होती है सीसम में, और इसके अलावा लिटिल लीफ ऑफ ब्रिंजल जो होती है उसे ट्रांसमिट करता है। बात करें थ्रिप्स की, तो जो थ्रिप्स होता है वो bud necrosis of ground nut और लीफ कर्ल ऑफ चिली को ट्रांसमिट करता है। इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया था, येलो वेन मोज़ेक वायरस यहाँ पे दिया हुआ है। येलो वेन ऑफ मोज़ेक जो भिंडी का होता है, ओकरा का होता है, वो वाइट फ्लाई के द्वारा ट्रांसमिट होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये जितने भी डिजीज मैंने आपको बताए इनको आप सभी लोग याद करके जाइएगा किसके द्वारा ये सभी डिजीज ट्रांसमिट होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option B, white fly. Next question, apex organisation for marketing cooperative society at the national level is. राष्ट्रीय स्तर पर विपणन सहकारी समितियों के लिए शीर्ष संगठन है। जल्दी से आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। जो दोस्तों डीएमआई होता है तो इसका जो फुल फॉर्म होता है directorate of marketing inspection, directorate of marketing inspection. जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि DMI directorate of marketing inspection की स्थापना किस सन में हुई थी। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि डीएमआई की स्थापना किस सन में हुई थी। प्रेजेंट टाइम में इसके तीन से चार हेडक्वार्टर हैं। आपका पहला है फरीदाबाद, नेक्स्ट है आपका हरियाणा और अगला है आपका नागपुर में पड़ते हैं। और इसकी जो स्थापना हुई थी 1935 में हुई थी।
डीएमआई की, directorate of marketing marketing inspection. Next अगर हम बात करें fci, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है food corporation of India, food corporation of India. दोस्तों जो इसकी fci की स्थापना हुई थी 1965 में हुई थी और इसका जो हेड ऑफिस है वो नई दिल्ली में स्थित है। और नेक्स्ट जो आपका ऑप्शन नफेड, इसका जो फुल फॉर्म होता है national agriculture cooperative marketing federation, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी और इसका भी जो हेड ऑफिस है नई दिल्ली में पड़ता है। प्रीवियस क्वेश्चन में आप सभी लोग बता चुके हैं नफेड का फुल फॉर्म। और जो ऑप्शन डी है एन डबल सी एफ, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है national cooperative consumer federation of India, national cooperative cooperative consumer federation of India. NCCF, इसका भी हेडक्वार्टर नई दिल्ली में स्थित है और इसकी जो स्थापना हुई थी 1965 को हुई थी। और जो नफेड है इसकी स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। इसका भी हेड ऑफिस नई दिल्ली में स्थित है नफेड का। इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है, the apex organisation for marketing cooperative society at the national level. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा नफेड। सुनीता, रूबी, विघ्नेश, आप सभी का राइट आंसर है। इस जो नफेड है वो एक प्रकार का नेशनल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है मार्केटिंग का। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option C NAFED, national agriculture cooperative marketing federation, जिसकी स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में स्थित है। दोस्तों अगर आप fci phase 1 एग्जाम को क्वालिफाई कर चुके हैं तो आप सभी के लिए हमारे प्लेटफॉर्म पर fci phase 2 के टेक्निकल पेपर के लिए मॉक टेस्ट उपलब्ध हैं। इस कोर्स के जो प्रमुख फीचर हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसमें आपको बारह टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे बेस्ड ऑन एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग। सात सौ बीस क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट आपको दिए जाएंगे और आप सभी के लिए दोनों ग्रुप के लिए, ग्रुप ए और ग्रुप बी के लिए एक ऑल इंडिया डेमो टेस्ट उपलब्ध है। तो आप जाइए अभी हमारे ऐप को डाउनलोड करिए प्ले स्टोर से, या आप हमारी वेबसाइट agriculture GK dot in पर विजिट करके इस डेमो टेस्ट को दे सकते हैं। उसके बाद आप सभी लोग हमारे मॉक टेस्ट को इनरोल करिए। इसमें आप सब लोगों की जो गेट आप कंप्लीट एनालिसिस ऑल इंडिया रैंक मिलेगी, मतलब इंडिया में आपकी किस पोजीशन पर रैंक है और टॉपर्स का कंपैरिजन आप देख सकते हैं। सिक्स टेस्ट आपको ग्रुप ए के लिए और सिक्स टेस्ट आपको ग्रुप बी के लिए मिल जाएंगे। इसका जो प्राइस है वो है वन डबल नाइन रुपीज़, मतलब दो सौ रुपये की कास्ट पे आप इस मॉक टेस्ट को इनरोल कर सकते हैं। इस मॉक टेस्ट को इनरोल करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर फिर भी किसी प्रकार की क्वेरी होती है तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है recent name of lac insect. जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि जो लाख इंसेक्ट है इसका नवीनतम नाम क्या है। देखिए अगर हम बात करें जो लैक कल्चर होता है, जो cultivation of lac in lac insect किया जाता है उसे हम सभी लोग लाख कल्चर के नाम से जानते हैं, ठीक। और जो इसका जो प्रमुख होस्ट, अगर हम प्लांट की बात करें कि इसका प्रमुख होस्ट प्लांट कौन कौन सा है, तो इसका प्रमुख होस्ट प्लांट बेर हो गया आपका, पलाश हो गया, इसके अलावा बबूल हो गया और मलबेरी हो गया, सहतूत, कुसुम और साल पर भी इसके होस्ट प्लांट हैं। और अगर हम बात करें इसमें जो लैक इंसेक्ट होता है इसमें इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है, मतलब जो इंसेक्ट का डेवलपमेंट होता है वो तीन स्टेजेस में होता है, इग, निम्फ और एडल्ट। इग, निम्फ, एडल्ट, तीन स्टेजेस में इसका जो डेवलपमेंट होता है लैक इंसेक्ट का, मतलब इसमें इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। और सबसे ज़्यादा जो लाख का प्रोडक्शन होता है, जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि लाख का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इंडिया में किस स्टेट में होता है, और इंडिया में और विश्व में इसका जो लाख का प्रोडक्शन होता है वो सबसे ज़्यादा भारत में प्रोडक्शन होता है। केवल सत्तर परसेंट, मतलब टोटल प्रोडक्शन का सत्तर परसेंट जो लाख का प्रोडक्शन होता है वो भारत अकेले करता है। तो जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि लाख का प्रोडक्शन इंडिया में किस स्टेट में सबसे ज़्यादा होता है।
और अगर हम आप सभी लोगों से बात करें कि इंडियन लैक रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है, इंडियन लैक रिसर्च इंस्टीट्यूट जो आपका रांची झारखंड में स्थित है। इंडियन लैक रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो आपका रांची झारखंड में स्थित है। और जो देखिए जो लाख होता है इसका सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है झारखंड में, सुनीता राइट आंसर। देखिए जो लाख होता है इसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इंडिया में झारखंड में और विश्व में इंडिया में इसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि इस क्वेश्चन का कि नवीनतम जो नाम है लाख का वो क्या है। Option D Neha Mathur right है आपका, आपका आंसर राइट है। जितिन कसवन, देखिए जो लाख होता है उसका यहाँ पे आप देख सकते हैं लाख इंसेक्ट का जो इसका साइंटिफिक नेम है कैरिका लाका होता है इसका साइंटिफिक नेम। जो रिसेंट नेम है इसे आप सभी लोग रिसेंट नेम कह सकते हैं। और ये आपका लैसिफर लाखा जो होता है ये ओल्ड नेम है। तो आप सभी लोग इसको याद करके जाइएगा। जो लाख इंसेक्ट होता है इसका जो रिसेंट नेम है लैसिफर लाख, कैरिका लाखा है, और जो ओल्ड नेम है लैसिफर लाखा। इसका जो ऑर्डर है वो है हेमिप्टेरा। सब ऑर्डर हम बात करें तो होमोप्टेरा इसका सब ऑर्डर है, और इसकी जो सब फैमिली है कॉक्सीडी, और जो फैमिली है इसकी कैरिडी, इसकी जो फैमिली है कैरिडी है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी कैरिका लाका। देखिए जो वैभव जो आपने ल्यूसिफर लाका बताया है ये इसका ओल्ड नाम है। लैसिफर लाका जो था इस इंसेक्ट का, लाख इंसेक्ट का ओल्ड नेम है, और जो रिसेंट नेम है वो है कैरिका लाका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इवोल्यूशन, रिवोल्यूशन से। जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि ब्लैक रिवोल्यूशन रिफर टू काली क्रांति को संदर्भित करता है। Milk production, petroleum and crude oil production, railway network, road network. जल्दी से आप सभी लोग बताइए कि जो ब्लैक रिवोल्यूशन है और जो क्रांतियों की शुरुआत होती है वो हरित क्रांति से होती है, जो उन्नीस सौ छियासठ, 1966 और 67 में आती है। उस समय तीसरी और चौथी पंचवर्षीय योजना के बीच में क्रांतियों की शुरुआत होती है।
और अगर हम आप सभी लोगों से बात करें कि जो जो प्रमुख रिवोल्यूशन है एग्रीकल्चर में, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ग्रीन रिवोल्यूशन है, इसका जो प्रोडक्ट, इसका जो वो है, इसका जो इफेक्ट देखने को मिला था फूड ग्रेन पर, मेनली सीरियल में वीट और राइस पर देखने को मिला था। इसका जो पीरियड था वो 1966 से 67 था। याद रखना, जो तीसरी और चौथी पंचवर्षीय योजना थी उसके बीच में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। अगर ऑप्शन में तीसरी पंचवर्षीय योजना आती है तो आपको तीसरा क्लिक करना है, टिक करना है। अगर चौथी आता है तो आपको चौथी करना है, दोनों एक साथ नहीं दी जाएंगी। और जो ग्रीन रिवोल्यूशन शब्द है इसे विलियम गार्ड ने दिया था। और अगर हम बात करें इसके father of green revolution in India की, तो जो एम एस स्वामीनाथन है उसे हम सभी लोग father of green revolution in India के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है आपका वाइट रिवोल्यूशन। वाइट जो रिवोल्यूशन था इस ये इसका जो मेन वो है मिल्क प्रोडक्शन का से संबंधित है, डेयरी जो प्रोडक्शन होता है उससे संबंधित है। इसी क्रांति के बाद इंडिया आज भी प्रेजेंट टाइम में मिल्क के प्रोडक्शन में फर्स्ट पोजीशन पर है। ब्लू रिवोल्यूशन जो है आपकी फिश से संबंधित है। और जो व्हाइट रिवोल्यूशन होता है इसके जो फादर है वर्गीस कुरियन, जिन्हें हम सभी लोग फादर ऑफ व्हाइट रिवोल्यूशन कहते हैं। ब्लू रिवोल्यूशन आपकी मछली के प्रोडक्शन से संबंधित है। ब्राउन जो है वो आपका कोकोआ के प्रोडक्शन से संबंधित है। पिंक रिवोल्यूशन आपकी जो ओनियन हो गया और जो प्रॉन मछली होती है एक प्रकार की, उसके प्रोडक्शन से संबंधित है। राउंड जो है आपकी रिवोल्यूशन वो आप पोटैटो से संबंधित है। और जो रेड रिवोल्यूशन है वो मीट और टमाटर के प्रोडक्शन से संबंधित है। गोल्डन फाइबर जो रिवोल्यूशन है वो जूट के प्रोडक्शन से, और गोल्डन रिवोल्यूशन जो है ओवरऑल हार्टिकल्चर डेवलपमेंट से है। इसके अलावा हॉनी के प्रोडक्शन से भी गोल्डन रिवोल्यूशन है। ग्रे जो रिवोल्यूशन होती है इसका संबंध है फर्टिलाइजर से, और जो सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन होती है उसका संबंध है कॉटन से। और जो सिल्वर रिवोल्यूशन एग और पोल्ट्री के प्रोडक्शन से संबंधित है। और एवरग्रीन जो रिवोल्यूशन है इसका मतलब होता है overall development of agriculture. Evergreen जो रिवोल्यूशन टर्म कॉइंड किया था वो एम एस स्वामीनाथन ने दिया था। तो आप सभी लोग जितनी भी क्रांतियां उनका रिवीजन करके जाइएगा। इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा option B, petroleum and crude oil production. Next question जो है, insect body wall, tracheal system, nervous system, Malpighian tubules, foregut and hind hindgut are originated from. कीट शरीर की दीवार, श्वसन नल, श्वसन नली प्रणाली, तंत्रिका तंत्र, मलपीगियन नलिकाएं, अग्रांत्र और पश्चात की उत्पत्ति होती है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए।
तब तक अगर हम आप सभी लोगों से बात करें development of organ system in insect की, तो इंसेक्ट के जो इनर ऑर्गन हो, देखिए जो मेजो, मेसोडर्म होता है इसे हम सभी लोग मिडल लेयर, और जो एक्सोडर्म होता है इसे हम सभी लोग आउटर लेयर, और जो इंडोडर्म होता है इसे हम सभी लोग इनर लेयर के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे आपसे आपको बताया गया जो इंडोडर्म होता है इसमें body wall, tracheal system, endoderm में इंसेक्ट के body wall, tracheal system, nervous system और मल्पीगियन जो ट्यूबल्स होती हैं, इसके अलावा फॉरगट और हिंडगट भी पाए जाते हैं। अगर हम बात करें मीजोडर्म की, तो जो मीजोडर्म होता है इसमें मस्कुलर सिस्टम, इसका हार्ड इंसेक्ट का और जो गोनाड्स होते हैं ये सभी मीजोडर्म में पाए जाते हैं। और जो आखिरी है जिसे हम सभी लोग इनर लेयर या इंडोडर्म कहते हैं, इसमें मिड गट पाया जाता है, rise to mid gut, mid gut. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, एक्टोडर्म। एक्टोडर्म में इंसेक्ट के body wall, tracheal system, nervous system, Malpighian tubules और ट्यूब्स और फॉरगट, हिंडगट पाए जाते हैं। Next question, the stingless honey bee is, बिना डंक वाली मधुमक्खी है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि बिना डंक वाली कौन सी मधुमक्खी है, स्टिंगलेस मधुमक्खी कौन सी होती है। और अगर हम बात करें, देखो जो रेयरिंग ऑफ हनी बी उसे हम सभी लोग क्या कहते हैं, एपीकल्चर कहते हैं। एपीकल्चर में क्या होता है, रेयरिंग ऑफ हनी बी, ठीक। और सबसे ज्यादा जो शहद का प्रोडक्शन होता है वो आपका इंडिया में पंजाब में होता है, याद रखना। भारत में सबसे ज्यादा शहद का प्रोडक्शन किस राज्य में होता है, पंजाब में होता है। और विश्व में सबसे ज्यादा शहद का प्रोडक्शन चाइना में होता है। चीन में विश्व में सबसे ज्यादा शहद का प्रोडक्शन चाइना में होता है। और इसकी अगर हम बात करें स्पीसीज की, तो जो हनी बी होती है इसमें इसकी जो पहली स्पीसीज है एपिस मेलीफेरा। तो जो एपिस मेलीफेरा होता है इसे हम सभी लोग यूरोपियन बी के नाम से भी जानते हैं।
यूरोपियन बी के नाम से भी जानते हैं। और जो यूरोपियन बी होती है ये आपकी जो इंडियन बी होती है, एपिस इंडिका, एपिस इंडिका जो होती है उसे हम सभी लोग इंडियन बी के नाम से जानते हैं। इसका जो चेहरा होता है एपिस इंडिका के, के चेहरे से मिलता रहता है। और इसका अगर हम बात करें, ये जो एपिस मेलीफेरा होता है ये सबसे ज़्यादा शहद का प्रोडक्शन करता है। 40 किलो से 180 किलोग्राम पर ईयर पर हाइव के द्वारा, पर कॉलोनी के हाइव के द्वारा होता है प्रोडक्शन। मतलब 40 से 180 किलोग्राम पर किलोग्राम पर ईयर पर हाइव के द्वारा इसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। और नेक्स्ट है आपका एपिस सेराना इंडिका, जिसे हम सभी लोग इंडियन बी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है आपका मेलीपोमा स्पीसीज, इसे हम सभी लोग क्या कहते हैं? डामर बी, डामर बी। मेलीपोमा स्पीसीज जो होते हैं इसे हम सभी लोग क्या कहते हैं? डामर बी के नाम से जानते हैं। और जो अगली है एपिस फ्लोरिया, एपिस फ्लोरिया को हम सभी लोग लिटिल बी के नाम से जानते हैं, लिटिल बी। एपिस जो फ्लोरिया होती है इसे हम सभी लोग किस नाम से जानते हैं? पंजाब आर बंगाल का। और इसके जो एपिस फ्लोरिया होता है इसका जो लिटिल बी के नाम से जानते हैं। इसके प्रमुख प्रोडक्ट की अगर हम बात करें, प्रोडक्ट, तो इसके द्वारा हम सभी लोग को हनी, शहद, इसके अलावा वैक्सेस, और जो तीसरा होता है वो होता है प्रोपोलिस मिलता है। और जो दोस्तों वैक्सेस होता है इसे हम सभी लोग रियल बी प्रोडक्ट के नाम से जानते हैं। वैक्स को हम सभी लोग क्या कहते हैं? Real bee product, real bee product के नाम से जानते हैं इसे हम सभी लोग, जो वैक्स होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी एपिस फ्लोरिया, जिसे हम सभी लोग लिटिल बी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है diversified farming is a kind of, विविध कृषि एक प्रकार है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से आप सभी लोग बताइए। अगर हम आप सभी लोगों से टाइप्स ऑफ फार्मिंग की बात करें तो जो टाइप्स ऑफ फार्मिंग होते हैं फार्म मैनेजमेंट में वो पांच प्रकार की होती है। पहली हमारा है मिक्स्ड फार्मिंग, दूसरी है ड्राई फार्मिंग और तीसरी है रैंचिंग फार्मिंग और चौथी है डाइवर्सिफाइड, डाइवर्सिफाइड फार्मिंग और पांचवी है स्पेशलाइज्ड फार्मिंग। ये जो टाइप्स ऑफ फार्मिंग है। और अगर हम आप सभी लोगों से बात करें सिस्टम ऑफ फार्मिंग की, सिस्टम ऑफ फार्मिंग में आपका state farming, cooperative farming, corporative farming, इसके अलावा कैपिटलिस्टिक फार्मिंग और नेक्स्ट है आपका पीसेंट फार्मिंग, पीसेंट फार्मिंग। और इंडिया में सबसे ज़्यादा पीसेंट फार्मिंग सिस्टम ही पाया जाता है। जो पीसेंट फार्मिंग होता है इंडिया में सबसे ज़्यादा फाइंड मतलब पाया जाता है। इसके अलावा कुछ छठा हो गया आपका ज्वाइंट फार्मिंग। देखिए यहाँ पर क्या क्वेश्चन आपसे पूछा गया, diversified farming is a kind of, तो इसमें से आपको बताना है कि ये सिस्टम ऑफ फार्मिंग है या टाइप्स ऑफ फार्मिंग है। तो यहाँ पे जो मैंने एग्जांपल आपको बताया उससे देख के आपको अंदाजा लग गया होगा कि जो डाइवर्सिफाइड फार्मिंग होता है वो एक प्रकार का टाइप्स ऑफ फार्मिंग होता है। जिन्होंने बी आंसर किया उनका राइट आंसर है। टाइप्स ऑफ फार्मिंग में आपका mixed farming, dry farming, ranching farming, diversified farming और स्पेशलाइज्ड फार्मिंग आती है। इसके अलावा अगर हम आपसे सिस्टम ऑफ फार्मिंग की बात करें तो सिस्टम ऑफ फार्मिंग कई प्रकार के होते हैं। पहला है आपका स्टेट फार्मिंग, दूसरा है कोऑपरेटिव, तीसरा है कारपोरेटिव और चौथा है कैपिटलिस्टिक, पांचवा है पीसेंट फार्मिंग और छठा है आपका ज्वाइंट फार्मिंग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी।
Types of farming. Next question क्या है, headquarter of Central Silk Board of India is situated at. जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि जो Central Silk Board of India इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है। जो सिल्क होता है इसका जो प्रोडक्शन हम सभी लोग क्या कहते हैं, सेरीकल्चर कहते हैं। सिल्क के प्रोडक्शन को हम सभी लोग क्या कहते हैं, सेरीकल्चर कहते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका साइंटिफिक क्लासिफिकेशन अगर हम आपको बताएं तो इसका जो किंगडम होता है वो क्या होता है, एनिमिलिया होता है। इसका जो फाइलम होता है सिल्क का वो होता है आर्थ्रोपोडा, क्लास आपका इंसेक्टा होता है और ऑर्डर लैपिडोप्टेरा होता है। और इसकी जो फैमिली होती है बॉम्बे सिटी होती है। और जीनस की बात करें तो जीनस जो होता है बॉम्बेक्स होता है और स्पीसीज मोराई होती है। तो इसका जो बॉटनिकल नेम होगा क्या होगा, बॉम्बेक्स मोराई। नेक्स्ट अगर हम बात करें आप लोगों से टाइप्स ऑफ सिल्क, जो सिल्क होता है वो कई प्रकार का होता है। नंबर एक आपका है मलबेरी सिल्क, दूसरा है एरी, तीसरा मूंगा और चौथा है टसर सिल्क। तो जो मलबेरी सिल्क होता है ये हाई क्वालिटी का होता है, टॉप क्वालिटी का होता है। इस, इसकी जो स्पीसीज जो इसमें डोमिनेटेड स्पीसीज होती है वो होती है बॉम्बेक्स मोराई होती है। और इसका फूड प्लांट जो होता है मोरा अल्बा मतलब मलबेरी होता है। नेक्स्ट है आपका इरी, ये एक प्रकार का मॉडरेट क्वालिटी का जो है सिल्क प्रोड्यूस करता है। इसका जो स्पीसीज है एक्टाकस रिसिनी, एक्टाकस रिसिनी इसकी स्पीसीज है। और इसका जो प्लांट है फूड प्लांट वो है कैस्टर रिसिनस कम्युनिस। नेक्स्ट है आपका मूंगा सिल्क, जो light yellowish slightly tough fibre provide करता है। इसका जो स्पीसीज है वो है एंथेरिया असामा। और इसका जो प्लांट है वो है आपका मोनोपेटाला, सम प्लांट लिस्टिया सिट्रेराटा और मायोनकुरी प्लांट, ये प्रमुख इसके प्लांट हैं। और अगर हम बात करें लास्ट जो है आपका टसर सिल्क, टसर सिल्क जो होता है ये कॉपर ब्राउन कलर का सिल्क प्रोवाइड करता है। इसकी जो प्रमुख स्पीसीज इसमें जो पाई जाती हैं वो है एंथेरिया माइटी माइटिला। नेक्स्ट है आपकी एंथेरिया पाफिया, नेक्स्ट है एंथीरिया रॉयली और लास्ट है आपकी एंथीरिया पेरेनाइनी, पेरेनाइनी। और इसकी जो प्रमुख प्लांट है इसका, इनका जो फूड है वो है आपका जुजूफस जुजुबा, पालम ट्री इसका प्रमुख फूड है। तो जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि headquarter of Central Silk Board कहां पर स्थित है।
और मैं आपको बताऊं कि जो सबसे ज़्यादा सिल्क का प्रोडक्शन इंडिया में, सबसे ज़्यादा सिल्क का जो प्रोडक्शन होता है वो कर्नाटका में होता है। भारत में सबसे ज़्यादा सिल्क का प्रोडक्शन कर्नाटका में होता है। विश्व में इसका सबसे ज़्यादा सिल्क का प्रोडक्शन चाइना में होता है। इसे आप सभी लोग याद रखना, जो चाइना में सबसे ज़्यादा सिल्क का प्रोडक्शन होता है और भारत में कर्नाटक में सबसे ज़्यादा सिल्क का प्रोडक्शन होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, बंगलुरु। बंगलुरु में जो है सेंट्रल सिल्क बोर्ड का जो हेडक्वार्टर है वो स्थित है। Next question, maximum honey is produced in the state. जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि सबसे ज़्यादा हनी किस स्टेट में पाया जाता है। तब तक अगर हम कुछ आपको जो डिजीज होती हैं हनी की, हनी बी की, वो उसमें आपकी सबसे इंपॉर्टेंट एक डिजीज होती है, कौन सी होती है? Nosema disease, Nosema disease. जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि जो हनी बी में नोसेमा डिजीज होती है वो किसके कारण होती है? ये एक प्रकार का प्रोटोजोआ होता है, उसके कारण ये डिजीज आपको देखने को मिलती है। उस प्रोटोजोआ का जो नाम है नोसिमा एपिस है। इसका जो नाम है इस प्रोटोजोआ का नोसिमा एपिस, इसका साइंटिफिक नेम है। और अगर हम बात करें इसकी तो इसकी मतलब स्पीसीज में क्वीन होती है, ड्रोन होता है और वर्कर बीस होती हैं। दोस्तों जो ड्रोन होता है, अगर हम आपको बताएं ड्रोन, इसे हम सभी लोग मेल बीस के नाम से जानते हैं। इसका मेन काम क्या होता है? फर्ट, आ, मतलब क्वीन को फर्टिलाइज करना। और जो क्वीन होती है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फीमेल होती है, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फीमेल होती है एस। और जो ड्रोन होते हैं, जो वर्कर भी होते हैं, इनका मेन काम क्या होता है कि जो कॉम्ब होता है, जो हनी का छत्ता होता है, उसकी देख रेख करना। इसके अलावा जो बाहरी जो मतलब बाहर से इन खाने के योग्य जो वो पदार्थ होता है उसको कलेक्ट करना। इसके अलावा इन्हें जो होता है वर्कर बी को रॉयल जेली का नहीं खिलाता है, क्योंकि अगर इन्हें रॉयल जेली खिलाया था तो ये भी एक प्रकार से क्वीन ही बन जाती। और जो वर्कर बी होती है इनका जो लाइफ होती है वो छः वीक की होती है। इनकी जो लाइफ होती है कितनी होती है, छः वीक की होती है। अच्छा, जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि जो हमारा central bee keeping research institute कहाँ पर स्थित है? Central bee keeping research institute कहाँ पर स्थित है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए कि central bee keeping research institute कहाँ पर स्थित है। देखिए central bee keeping research institute है वो आपका पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। और मैक्सिमम जो प्रोडक्शन होता है वो पंजाब में होता है और वर्ल्ड में चाइना में इसका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। और अगर हम बात करें इसके टैक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशन के बारे में तो इसका जो किंगडम होता है वो एनिमेलिया होता है, फाइलम आर्थ्रोपोडा होता है, क्लास जो होता है इंसेक्टा होता है, ऑर्डर जो होता है हाइमेनोप्टेरा होता है, इसकी जो फैमिली होती है एपिडी होती है। और अगर हम बात करें जीनस की तो जीनस जो होती है एपिस होती है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट हमारा है question, national bureau of agriculture important insect formerly project directorate of biological control B PDBC is located at. जल्दी से आप सभी लोग बताएं कि राष्ट्रीय कृषि महत्वपूर्ण कीट ब्यूरो पूर्व में जैविक नियंत्रण का परियोजन निर्देशालय पीबीबीसी स्थित है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिए। तब तक हम सब आप सभी लोग को बताते हैं कि national bureau of agriculture important जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसका जो हेडक्वार्टर है वो मऊ, मऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है। National bureau of agriculture important micro organism कहाँ है? मऊ। और जो आपका national bureau of agriculture important insect है, जिसे हम सभी लोग पहले project director of biological control के नाम से जानते हैं, इसका जो हेडक्वार्टर है वो है आपका बंगलौर कर्नाटका में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी बंगलुरु। और जो अगला ऑप्शन है न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली में आपका fci हो गया, food corporation of India, national bureau of plant genetic resource, इन सभी का हेडक्वार्टर पाया जाता है। नेक्स्ट है आपका Hemi hemimetabolous insect incomplete metamorphosis wing developed. Hemimetabolous में कीड़े अधूरे काया पलट के पंख विकसित होते हैं। जल्दी से आप सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तब तक अगर हम आपसे बात करें कि मेटामॉर्फोसिस की, तो जो मेटामॉर्फोसिस होता है इसे हम सभी लोग कायांतरण या रूपांतरण भी कहते हैं। मतलब किसी भी इंसेक्ट के काया में अंतर जो होता है उसे हम सभी लोग मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। मेटामॉर्फोसिस आपकी दो प्रकार की होती है, पहली आपकी कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, नेक्स्ट होती है आपकी इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। जो कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है वो आपकी जितने इंडोप्टेरिगोटा के इंसेक्ट ऑर्डर होते हैं उसमें पाया जाता है, और जो इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है वो आपकी एक्सोप्टेरिगोटा के जो ऑर्डर होते हैं उसमें पाया जाता है। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस में जो डेवलपमेंट आपको देखने को मिलता है चार स्टेज में देखने को मिलता है। पहला क्या है, एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट। नेक्स्ट है आपका इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस में जो डेवलपमेंट होता है वो तीन स्टेज में देखने को मिलता है, एग, निम्फ, एडल्ट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, एक्सटर्नली। हेमीमेटाबोलस जो कीड़े होते हैं उसमें जो पंख होते हैं वो एक्सटर्नली डेवलप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Chaubatia paste is prepared by mixing. Chaubatia paste तैयार किया जाता है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए कि चौबटिया पेस्ट किसे मिलाकर तैयार किया जाता है। जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट करिए। तब तक अगर हम आपसे बात करें कॉपर जो सल्फेट था, कॉपर सल्फेट जो है इसकी खोज प्रीवोस्ट ने 1807 में की थी। इसे हम सभी लोग जो बंट होता है वीट उसे कंट्रोल करने के लिए यूज करते हैं, बंट ऑफ वीट। इसी की खोज किसने की थी? प्रीवोस्ट ने 1807 में की थी। नेक्स्ट है आपका option copper sulphate, sodium carbonate and water. तो जल्दी से बताइए जो सोडियम कार्बोनेट होता है, कॉपर होता है और वाटर, ये इसका क्या होता है? तो इसे हम सभी लोग क्या कहते हैं? बरगंडी मिक्सचर। जो बरगंडी मिक्सचर होता है उसमें क्या होता है कि जो लाइम होता है उसे रिप्लेस करके उसकी जगह सोडियम कार्बोनेट ले आते हैं और वाटर ले आते हैं। इसे सबसे पहले जो बरगंडी मिक्सचर है उसे सबसे पहले मसून ने डेवलप किया था 1887 में। मसून ने डेवलप किया था, कब किया था? 1887 में इसे डेवलप किया था। नेक्स्ट है आपका कॉपर सल्फेट, लाइम और वाटर।
पहले मैंने आपको बता चुका हूं कि जो बोर्डो मिक्सचर होता है उससे में कॉपर सल्फेट, लाइम और वाटर होता है। इसकी जो खोज थी वो मिलार्डेट नामक वैज्ञानिक ने फ्रांस में की थी और इसे हम सभी लोग डाउनी मिल्ड्यू ऑफ ग्रे जो डिजीज होती है उसे कंट्रोल करने के लिए यूज़ करते हैं। और जो आपका चौबटिया पेस्ट होता है, इसकी खोज वीबी सिंह ने 1942 में की थी। इसमें कॉपर कार्बोनेट, रेड लीड और लेनोलिक ऑयल होता है। जो चौबटिया पेस्ट होता है इसकी खोज किसने की थी? वीबी सिंह ने की थी। इसमें कॉपर कार्बोनेट, रेड लीड और लैनोलिन ऑयल होता है। दोस्तों अगर आप एमएससी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे इस लाइव कोर्स से जुड़ सकते हैं। इस कोर्स में आपको डेली लाइव क्लासेस दी जाएंगी, स्टडी मटेरियल दिया जाएगा, क्वेश्चन बैंक दिया जाएगा, प्रीवियस ईयर पेपर दिए जाएंगे, टेस्ट सीरीज दी जाएंगी और आपको प्रॉपर गाइडेंस दिया जाएगा। इस ऐप कोर्स को इनरोल करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसकी जो फीस है वो है उनतीस सौ निन्यानवे रुपये, मतलब तीन हज़ार रुपये की कास्ट पे आप इसे इनरोल कर सकते हैं। और अगर आपको किसी प्रकार की क्वेरी होती है तो आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।